नमस्कार दोस्तों, JASSI TECH में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज शुक्रवार 17 दिसंबर 2021 को जो हुआ वो आपको पहले ही इसका, इसकी आशंका आपको जता दी गई थी कि बहुत ही खतरनाक सेलिंग आने वाली है BANK NIFTY में खास तौर पर, और वही आज हुआ। अगर आपको याद हो दोस्तों तो कल थर्सडे को ही मैंने आपको बोला था कि अगर कोई BANK NIFTY की पुट लेके जाना चाह रहा है तो लेके जाए। हालाँकि मैं कभी भी ऐसी कॉल्स नहीं देता हूँ, लेकिन कल मैंने अपना शेयर किया था कि भाई मैं एक पुट लेके जा रहा हूँ, अपने Whatsapp group पे शेयर की थी ये बात। और आज आप लोगों ने, कई लोगों ने मुझे स्क्रीन, स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं जिन्होंने अच्छा खासा प्रॉफिट उसमें बनाया है। खैर आज मैं बिल्कुल भी डेटा की बात नहीं करूँगा कि एफ आई आई का डेटा क्या है, डी आई आई का डेटा क्या है, कहने की कोई जरूरत ही नहीं है कि एफ आई आई का आज डेटा कहाँ बैठ रहा है। आइए बात करते हैं आज ओपनिंग कहाँ हुई। ओपनिंग हुई थी 17,276 पर NIFTY की, हाई लगा 17,298, उसके बाद ऐसे नीचे को आया जैसे पता नहीं लग रहा था कि पाताल कहाँ है NIFTY के लिए। 17,966 का लो लगा और sixteen nine, sorry, 16,966 का लो लगा और 16,985 पर क्लोजिंग हुई है। दोस्तों 17,000 के नीचे क्लोजिंग हुई है। सिर्फ पाँच ही ऐसे स्टॉक्स थे जिन जो है कि Wipro, Infy, HCL Tech, Power Grid और Sun Pharma. So three major stocks are IT sector stocks, ये गेनर्स में थे और बाकी 45 स्टॉक्स, 45 स्टॉक्स डिक्लाइंस में थे, जिनमें लीड कर रहा था IndusInd bank, Tata Motors, ONGC, Kotak bank और हिंदुस्तान यूनिलीवर। अब बात करते हैं दोस्तों BANK NIFTY की, जिसमें कि बहुत ज्यादा वीकनेस थी। BANK NIFTY दोस्तों आज लगभग 930 पॉइंट डाउन क्लोजिंग हुई है इसकी। 36491, 36500 के आसपास इसकी ओपनिंग हुई, 36550 हाई लगाया और उसके बाद 1000 पॉइंट के लगभग 1000 से नीचे आया, 35535 का लो लगा के 35618 पर इसकी क्लोजिंग हुई है दोस्तों। एक भी bank, not even a single bank was in green today. All the 12 banks were in red. And to lead, the leading draggers were IndusInd Bank, RBL, AU Bank, Federal and PNB. आज कोई भी बैंक ग्रीन में था ही नहीं, ऐसा लगा ही नहीं कि आज BANK NIFTY कुछ करने की कोशिश भी कर रहा हो। अब दोस्तों बात करते हैं कि सोमवार को यानी कि 20 दिसंबर 2021 को आपको किस तरह से ट्रेड करना है। दोस्तों याद रखिए कि अगर हम BANK NIFTY को देखते हैं तो BANK NIFTY अभी अपने 200 डेमा पर है और 200 डेमा से वापस सपोर्ट लेके वापस ऊपर बहुत तेजी से जाता होता है 100 डेमा के लिए। 100 डेमा हमारा बैठता है लगभग 37,000 के आसपास और अभी जो 35,600 के आसपास आ रहा है हमारा 200 डेमा। यहां से मुझे लगता है कि हमको ऊपर का दोबारा से एक बार बाउंस दिखना चाहिए, लेकिन आप लोग लेवल्स पे काम कीजिएगा। 35,936 जब क्रॉस होता है तभी बाइंग में आइए। 35,936 के बाद आपको 36,115, मैंने बिल्कुल छोटे-छोटे लेवल्स इसलिए बनाए हैं क्योंकि BANK NIFTY अब छोटे-छोटे लेवल्स पे काम करने में ही आपको आनंद आएगा। 36,115, उसके बाद लेवल आएगा 36,267, and once that gets crossed you will see 36,563। Now बात कर लेते हैं निफ्टी की। nifty 50 की अगर बात करें दोस्तों तो nifty 50 अभी भी BANK NIFTY से ज्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है। देखिए nifty 50 में जब आपको मंडे को 20 दिसंबर को काम करना है तो ये याद रखिएगा कि nifty 50 अभी अपने 100 डेमा को ब्रीच कर चुका है नीचे के लिए, लेकिन 200 डेमा के आसपास भी नहीं है, अभी काफी नीचे है 200 डेमा। तो मुझे उम्मीद है कि दोबारा से एक बार को 100 डेमा को टच करने के लिए निफ्टी दोबारा जाएगा। 100 डेमा बैठता है लगभग 17,171 के आसपास, बट ये मेरा फर्स्ट इनिशियल टारगेट है 17,171। बट इन एनी केस हम लोग लेवल्स पे जब बात करेंगे तो अगर आपको यही रुख रहा निफ्टी का और 16,966 से नीचे निफ्टी जाती है तो सेल कर दीजिएगा 16,905 के लिए, और 16,905 के बाद आपका नेक्स्ट लेवल आ रहा है 16,878। अब दोस्तों मेरे को बहुत उम्मीद है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आज बहुत बड़ी सेलिंग आई है, मंडे को कुछ रिकवरी जरूर आनी चाहिए। BANK NIFTY भी शायद कुछ रिकवर करेगा और बाकी कुछ स्टॉक्स तो ऐसे होंगे जो चलेंगे ही। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि शायद हो सकता है कि GAP UP ओपनिंग हो जाए मंडे को। तो आपको लेवल्स पे ध्यान देना है। 17,051 के बाद आपको बाय करना है 17,092 के लिए और उसके बाद 17,148 के लिए। 17,148 अगर टूटेगा तो आप फिर 17,171, जो कि एक इसके ऊपर जो मेरा लेवल आ रहा है 17,171, वहां तक जाने का आसार नजर आएगा। तो दोस्तों ये है मंडे के लिए आपको कैसे काम करना है, कैसे ट्रेड करना है, कैसे ट्रेड में रहना है और आज क्या हुआ उसकी छोटी सी समरी। दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप प्लीज लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, शेयर जरूर करें दोस्तों के साथ और कमेंट में जरूर बताएं कि आपको अगर कुछ लगता है, कोई फीडबैक, कुछ भी फीडबैक देना हो या कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, आप जरूर हमें फीडबैक दे सकते हैं कमेंट्स में बताकर।
आपसे ये भी गुजारिश है कि सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर दबाएं ताकि आपको सभी नोटिफिकेशंस चैनल पे जो आने वाली हैं वो समय से मिलते रहें। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद। Happy weekend friends.